तो स्वागत है आपका ब्रदर्स सन के फोर्थ एपिसोड में। अब भाई ये जो कहानी स्टार्ट होती है ब्लड बूट्स और सिंह से। अब भाई ब्लड बूट्स और सिंह जो है वो आ चुके हैं लॉस एंजलिस में और ये सब बैठ के लंच कर रहे हैं। ब्लड बूट्स एक कहानी सुना रहा है जिसमें है बिग सुन और उनके एक और ट्राई हेड के मेंबर शोंग शोंग हुई। ये दोनों लड़ने लग जाता है कि भाई बिल कौन भरेगा रेस्टोरेंट का, रेस्टोरेंट का बिल जो भरता है वो भाई डेमो में रहता है। बिग सुन ने शोंग शोंग हुई को बोला कि देखो मैं बिल भरूंगा, तुम बिल नहीं भरोगे। और ये दोनों बिल के पेपर को फाड़ने वाले होते हैं। तब तक मामा सुन यानी चार्ल्स की मॉम आके बोलती है कि बिग सुन को बिल भरने दो और तुम्हें जरा भी तमीज नहीं है। और वहां पे लंच कर रहे होते हैं ब्लड बूट, शिंग, चार्ल्स, मामा सुन, ब्रूस और टीके। अब ये लोग बैठ के लंच कर रहे होते हैं, हंसी मजाक चल रही होती है। फिर भाई साहब कहानी आती है कि स्लीपी चैन। अब भैया हमारा चार्ल्स चाहता है कि स्लीपी चैन को बुलाया जाए लॉस एंजलिस में और लॉस एंजलिस में बुला के उससे एक मीटिंग की जाए, उससे समझौता किया जाए ताकि ये जो लड़ाई है वो खत्म हो सके। अब भाई स्लीपी चैन का एक बेटा भी है जो कि बहुत ताकतवर है, जैसे कि चार्ल्स। ट्राई हैट्स में स्लीपी चैन खतरनाक बॉसेस में से एक। फर्स्ट नंबर पे आते हैं हमारे बिग सुन और फिर सेकंड नंबर पे आता है स्लीपी चैन। अब हमारे चार्ल्स ने वो नंबर वन फूड रेस्टोरेंट वाले को तो मरवा दिया था ना, तो उस वजह से स्लीपी चैन भड़क चुका है क्योंकि उसका मेन बंदा जो लॉस एंजलिस में ड्रग सप्लाई करता था, जो उसका बिजनेस संभालता था, उसको ही टपका दिया है चार्ल्स ने, क्योंकि उसको मारा था जून ने, यानी मे की बहन जून ने। अब भाई होता यह है कि चार्ल्स की मॉम बोलती है कि ब्रूस तुम उधर जाके बैठो, हमको मीटिंग के बारे में कुछ बातें करनी है। और चार्ल्स बोलता है नहीं ये बच्चा नहीं है, इसको वहां मत भेजिए। लेकिन ब्रूस उठ के वहां से चला जाता है, बोलता है कि तुम्हारे चक्कर में मेरा तो भाई मर्डर हो जाएगा और मैं बलि का बकरा नहीं बनना चाहता, इसलिए मैं तो जा रहा हूं। अब भाई बात चल रही होती है मीटिंग की और ब्रूस और टीके दूसरी जगह जाके बैठते हैं और कान लगा के सुन रहे होते हैं, जबकि चार्ल्स ये बोलता है कि हम स्लीपी चैन को बुलाएंगे और उससे मीटिंग सेट करेंगे। और यहीं ब्रूस की मॉम बोलती है कि मैं भी वहां चलूंगी, लेकिन शिंग बोलती है कि आप वहां मत जाइए क्योंकि वहां बहुत ज्यादा खतरा हो सकता है, हो सकता है स्लीपी चैन की चाल हो कि आपको बुला के वहां मार दे। लेकिन चार्ल्स बोलता है कि मॉम जाएंगी और मॉम को मैं कुछ नहीं होने दूंगा क्योंकि उनका डॉन बेटा जब तक है ना तब तक मेरी मां को कोई हाथ नहीं लगा सकता है। हाँ झुकेगा नहीं साला। और इसी के बाद ये लोग सोचते हैं कि मीटिंग कहां सेट करें। मीटिंग ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पे खुला वातावरण हो, लोग अपने हथियार नहीं लेके आ सके, वहां पे 300 फुट के आसपास कोई भी बिल्डिंग नहीं होनी चाहिए। पिछली बार बिल्डिंग से ही गोली लगी थी बिग सुन को। अब भाई ब्रूस के दिमाग में खुरापाती आइडिया आता है और वो बोलता है कि क्यों ना आप लोग स्पा में एक मीटिंग सेट करो, क्योंकि वहां वो लोग उनके दिए हुए कपड़े पहनते हैं, सैंडल पहनाते हैं उनको, क्योंकि वो चल पाए। और आप लोग ये जानते हो कि सैंडल पहन के और इन छोटे छोटे कपड़ों में, मतलब स्पा वाले कपड़े पहन के लड़ना बहुत मुश्किल। और यहीं ब्लड बूट्स का दिमाग चलता है और वो फोन में सर्च करता है कि स्पा में तो हम मीटिंग कर सकते हैं, मतलब ब्रूस का आइडिया देना बहुत ज्यादा सफल जाता है।
और ये लोग मीटिंग फिक्स करने के लिए स्पा चूज कर लेते हैं। तभी टीके बोलता है कि अरे यार स्पा वाले तो मेरे दोस्त हैं यार, मैं तुम्हारी मीटिंग फिक्स करा सकता हूं, तो चलो इसी बात पे चलते हैं स्पा वाले के पास और मीटिंग फिक्स करते हैं। और फिर शिंग के पास एक मैसेज आता है कि स्लीपी चैन लॉस एंजलिस में आ चुका है और फिर ये लोग तैयारी करने लग जाते हैं स्क्वायर की। अब स्क्वायर क्या है? स्क्वायर वो मीटिंग है जिसमें ट्राई हेड्स के बंदे समझौता करते हैं, अपने बिजनेस के बारे में बात करते हैं। मान लो स्क्वायर का मतलब मीटिंग है और इस एपिसोड का नाम भी स्क्वायर है। अब उसके बाद ये कहानी स्विच हो जाती है ब्रूस के स्कूल में, जहां ब्रूस अपनी फीस की किल्लत के लिए वापस से लड़ रहा है अपने काउंटर वाली मैम से। अब भैया वो मैम उसको बोलती है कि भाई तुम निकल जाओ, तुम अपनी फीस नहीं भर सकते यार, तुम क्या आदमी हो, तुम फीस नहीं भर सकते, अब तुम कैसे पढ़ोगे, तुम जाओ, तुम किसी काबिल नहीं हो। अब भाई ब्लड बूट्स भी उसके साथ जाता है क्योंकि ब्रूस की मॉम ने ब्लड बूट्स को यह काम दिया है कि ब्रूस पे हर बार नजर रखे, क्योंकि पिछली बार तो भाई ब्रूस जी किडनैप हो गए थे। अब भाई ब्लड बूट्स को ब्रूस बोलता है कि देखो मैं अपना ख्याल खुद रख सकता हूं, तो तुम मेरे पीछे मत घूमो। लेकिन ब्लड बूट्स बोलता है देखो मामा सुन ने मुझे ऑर्डर दिया है कि मैं तुम्हारी रक्षा करूं और ये मैं करूंगा। और फिर वो मैम बोलती है कि तुम जाते हो या फिर मैं सिक्योरिटी बुलाऊं। फिर ब्लड बूट्स को गुस्सा आता है और बोलता है कि ले भाई मैं तीनों सेमेस्टर की फीस एक साथ भरता हूं। एक ही बार में नोटों की गड्डियां निकाल के मैम के मुंह पे मार देता है। अब भाई मैम तो चौंक जाती है। फिर ब्लड बूट्स और ब्रूस दोनों बातें करने लग जाते हैं कैंपस में आके और वहीं मिलती है उन्हें ग्रेस। ग्रेस मिलके थोड़ी बातें करने लग जाती है और ब्रूस बोलता है कि तुम शाम को मेरे से मिलने आओ और मैं तुम्हें अपनी एक्टिंग दिखाऊंगा। और फिर ये कहानी स्विच हो जाती है हमारे एलेक्सिस और मार्क के ऊपर। मार्क और एलेक्सिस पता लगा रहे हैं कि जो रेड रिबन उन्हें डेड स्पॉट और क्राइम स्पॉट पे मिले थे वो किसके हैं, और उस रेड रिबन में से एक क्यूआर कोड निकलता है जो कि एलेक्सिस के फोन से स्कैन नहीं होता है। फिर उसे क्राइम स्पॉट पे एक बंदे का फोन मिलता है, वो फोन एलेक्सिस मांगती है, लेकिन मार्क बोलता है देखो तुम पुलिस वाली नहीं हो, तुम वकील हो, ठीक है, तो तुम मेरे काम में टांग मत अड़ाओ। लेकिन एलेक्सिस तो भाई साहब हटेली है और वो बोलती है कि तू मेरे को फोन दे, और फिर फोन लेके एलेक्सिस चले जाती है और कहती है कि ठीक है मैं जरूर पता लगाऊंगी कि कातिल कौन है। और फिर ये जो कहानी चली जाती है सीधा स्पा क्लब में। स्पा क्लब में टीके जाता है चार्ल्स को लेके, लेकिन भाई साहब स्पा क्लब वाले टीके की तो गंदी उतार देते हैं। तभी वहां पे स्लीपी चैन का बेटा आ जाता है जिसका नाम है ब्राउजीली, और वो भी उतना ही खतरनाक है जितना खतरनाक चार्ल्स है। तो सोच लो भाई लोग, ये लोग भाई साहब बहुत ही ज्यादा डेंजर है। और ट्राई हेड्स की मीटिंग हो जाती है फिक्स, क्योंकि ब्राउजीली आके वहां पे मीटिंग फिक्स कर देता है। अब भाई स्पा वाले बोलते हैं देखो मैं है ना कोई भी खून खराबा नहीं चाहता, लेकिन ब्राउजीली और चार्ल्स अच्छे होते हैं और वो बोलते हैं ठीक है हम भी यही चाहते हैं, और ये दोनों बातें करने लग जाते हैं। फिर ब्राउजीली कहता है कि देखो मुझे तुम्हारे डैड के लिए अफसोस है। इसका मतलब समझे दोस्तों कि स्लीपी चैन ने बिग सुन पे गोली नहीं चलवाई थी और ये रेड रिबन वाले लोग ही अलग लोग हैं, अलग गैंग है ये। अब स्लीपी चैन का बेटा कहता है कि देखो मेरे पापा को तो सारी शर्तें मंजूर है सिवाय एक शर्त के। और फिर चार्ल्स जाता है अपनी मॉम के पास और उन्हें बताता है कि देखो स्लीपी चैन को सारी शर्तें मंजूर है, लेकिन एक शर्त उसे मंजूर नहीं है, क्योंकि वो नहीं चाहता है कि उसकी मीटिंग में एक औरत आके हेड बन के बैठे, क्योंकि बिगसुन तो है नहीं और मामा सुन ही है बिगसुन के बाद जो सारी मीटिंग कर सकती है। और फिर मामा सुन कहती है, ठीक है, मैं जाके खाना बनाती हूँ। और वहां पे बात होती है कि हम लोग क्लब चलते हैं, क्योंकि ट्राई हेड्स के बंदे ट्राई हेड्स की मीटिंग से पहले अपनी जो जिंदगी है बहुत अच्छी तरह जीते हैं, क्योंकि हो सकता है मीटिंग में उनकी जान भी चली जाए, क्योंकि मीटिंग बहुत ज़्यादा खतरनाक लोगों से भरी हुई होती है, सबके पास गन्स होते हैं, सबके पास हथियार होते हैं और क्या पता किसका आखिरी दिन हो और किसका नहीं। फिर ये लोग इम्प्रूव चले जाते हैं जहां पे ब्रूस की एक्टिंग होती है और वहां एक्टिंग देख के चार्ल्स को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि ये क्या कर रहा है भाई, मतलब मैं यहाँ भाई जान देता हूं अपनी फैमिली के लिए और ये सस्ता सा नाटक कर रहा है। चार्ल्स ब्रूस को समझाता है कि देख भाई, मेरे ऊपर सारी जिम्मेदारी है और मेरे पापा देखो वो कभी ठीक हो सकते हैं या फिर कभी भी ठीक नहीं हो सकते हैं, लेकिन सारी जिम्मेदारी मेरे पे है, तो भाई तू समझना, तू मेरे साथ रहेगा तो मेरे कितनी हेल्प हो जाएगी। मैं है ना अकेले लड़ता हूं, मैं सबकी अकेले जान बचाता हूं और मैं अकेला पड़ गया हूं, तो तू मेरी हेल्प कर दे। लेकिन भाई ब्रूस को तो ये समझ नहीं आता और इतने में हमारी ग्रेस आके ब्रूस को ले जाती है और ये दोनों डांस करने लग जाते हैं। फिर ये कहानी स्विच हो जाती है एलेक्सिस पे। एलेक्सिस ढूंढ रही है वो क्यूआर कोड का एक स्कैन और वो जाती है फॉरेंसिक में, जहां पे कटी हुई उंगलियों से उसको मैच मिल जाता है। वहां पे उसको सारी इंफॉर्मेशन मिलती है स्पा के बारे में और वो मार्क को बोलती है कि देखो रात को कुछ होने वाला है और स्पा में कुछ ना कुछ जरूर होएगा। और फिर वो जैसे ही जाती है उस पर हमला हो जाता है और वहां से वो कैसे भी भाग जाती है। इसके बाद कहानी स्विच होती है स्पा में, जहां पे चार्ल्स और ब्राउजली वहां पे मीटिंग करने वाले हैं और ब्राउजली बोलता है कि यहाँ पे सिर्फ चार्ल्स रुकेगा, बाकी सब चले जाओ, यानी ब्लड बूट सिंह जितने भी उसके भी आदमी रहते हैं वो सबको भगा देता है। इससे पहले ब्रूस भी वहां जाता है और ब्रूस की मॉम ने सख्त मना किया है कि ब्रूस वहां नहीं जाएगा, लेकिन भाई साहब अब क्या ही कर सकते हैं। चार्ल्स बोलता है कि देखो मेरे को तुम्हारी मदद चाहिए और यही ब्रूस को वो लोग उठा लेते हैं, यानी कि स्लीपी चैन के आदमी उठा के स्लीपी चैन के पास ले जाते हैं और पहली बार देखने को मिलता है स्लीपी चैन का चेहरा। स्लीपी चैन ब्रूस को सिगरेट ऑफर करता है और ब्रूस को एक फोन देता है जो कि कनेक्ट है चार्ल्स से और स्लीपी चैन मीटिंग करना चाहता है चार्ल्स से ब्रूस के जरिए। फिर स्लीपी चैन और ब्रूस और चार्ल्स ये लोग मीटिंग फिक्स कर रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं और तभी स्लीपी चैन कुछ जल्दी जल्दी बड़बड़ाता है और ब्रूस को समझ में नहीं आता कि स्लीपी चैन कहना क्या चाहता है। और स्लीपी चैन कहता है कि देखो हम दोनों का दुश्मन एक ही है और मैं उन दुश्मनों को जानता हूं जो रेड रिबन वाले हैं। और तभी वहां पे क्ले रखे होते हैं और स्क्वायर बॉक्स बना होता है, उसमें से रेड रिबन वाले गैंग वाले निकलते हैं और स्लीपी चैन का मर्डर कर देते हैं। तभी ब्रूस बोलता है मुझे बचाओ और चार्ल्स आके उसे बचा लेता है। और फिर इस कहानी में स्टार्ट होता है सुपर एक्शन। ब्राउजीली और चार्ल्स मिलके वो धो रहे हैं गुंडों को, वो धो रहे हैं ब्लड बूट्स भाई साहब बहुत तगड़ी तरह। और यहाँ पे शिंग जो है हमारी लड़की, पूछो मत क्या बवाल लड़ रही है। अब ये चारों लोग जो धोया है ना इन्होंने, रेड रिबन वालों को पूछो मत। और लास्ट में चार्ल्स बोलता है कि हमें एक बंदे को ज़िंदा पकड़ना है और फिर वो पकड़ भी लेते हैं। और वो बंदा वही होता है जो कि आया होता है कहाँ पे उस जाइंट मैन के रूम में, ताकि वो सारे सबूत मिटा सके। और वो मामा सुन पे बंदूक भी तान देता है। वो तो आपने देखा ही होगा। वो बंदे को पकड़ लेते हैं ब्राउजीली और चार्ल्स, लेकिन तभी वो बंदा कुछ भी नहीं बताता और उसके हाथ में बॉम्ब होता है और वो ब्राउजीली को गले लगा के उड़ जाता है और ब्राउजीली स्लीपी चैन का खेल यहीं खत्म हो जाता है। लेकिन चार्ल्स भाग के गिर जाता है और उसे बहुत तेज चोट आई होती है। और फोर्थ एपिसोड में पुलिस के सायरन बजते हैं और तब भी चार्ल्स रोड पे बेहोश हो जाता है और ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।